Hi friends, welcome to the desk Deva English Spoken Class. Friends, have you ever heard about the ever? मैंने अभी जो सेंटेंस बोला have you ever heard, उसमें भी एवर आया। तो आपने एवर के बारे में सुना होगा, ever, ever words, E V E R, ever. तो आपने एवर के बारे में सुना होगा। एवर मीन्स क्या होता है, हम एवर का इस्तेमाल किस तरह के सेंटेंसेस में करते हैं और किस तरीके से करते हैं। आपने सुना होगा whatever, whoever, whenever, wherever, whichever, ये सब काफ़ी सारे वर्ड्स हैं जिसके अंत में एवर आता है। तो आज हम इस तरह के वर्ड्स के बारे में सेंटेंसेस बना बना कर देखेंगे, सीखेंगे कि एवर का इस्तेमाल हम किस तरह से और किस तरह के सेंटेंसेस में करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो let's start the class of the day. तो हम एक एक करके जितने भी एवर वाले वर्ड्स हैं सभी को सेंटेंसेस के द्वारा हम स्क्रीन पर ही समझते जाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, मैं समझता हूं कि बोर्ड से ज़्यादा स्क्रीन पर अच्छा रहेगा, आपको स्पष्ट दिखाई देगा और समझ में भी आएगा। तो ठीक है फ्रेंड्स, मैं स्क्रीन पर ही अच्छी तरह से एक एक वर्ड्स को एक एक सेंटेंसेस के द्वारा, एक एक सेंटेंस के द्वारा मैं आपको शो करूंगा, दिखाऊंगा और बताता जाऊंगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो let's start.
What ever का मतलब होता है जो भी, जो कुछ भी, जो कुछ भी हो सकता है वो करो। Do whatever you can. Whatever will be will be, जो भी होगा सो होगा। Whatever happens I will go there, जो भी हो, चाहे जो भी हो, मैं वहाँ जाऊँगा। Whatever the reason you shouldn't have been late, कारण चाहे कुछ भी हो, तुम्हें लेट नहीं करना चाहिए था। Whatever are you doing under the table, क्या कर रहे हो तुम टेबल के नीचे। अभी हम व्हाटसोएवर को देखेंगे। व्हाटसोएवर और what ever दोनों सेम है। I have no interest whatsoever in politics, मुझे राजनीति में कोई इंटरेस्ट नहीं है। Which ever means जो भी, जो कुछ भी, ये ज़्यादातर नॉन लिविंग थिंग्स के लिए इस्तेमाल होता है। There are two options, choose whichever you think is easy. दो रास्ते हैं आपके पास, आपको जो आसान लगता है वो चुनो। Whichever way you do it is definitely not easy, चाहे आप जो भी रास्ता चुनो यह आसान तो बिल्कुल नहीं है। Whichever way you do it it is definitely not easy, चाहे आप जो भी रास्ता अपनाओ यह आसान तो बिल्कुल नहीं है।
Whoever means जो भी, ये ज़्यादातर लिविंग थिंग्स के लिए इस्तेमाल होता है। I don't fear him whoever he may be, मुझे डर नहीं लगता चाहे वो जो भी हो। Whoever has done this come to me, जिसने भी यह किया है वो मेरे पास आए। Whoever told you getting rich is easy, किसने तुमको कह दिया कि अमीर होना आसान है। Whenever means जब भी। I go to my mother whenever I get time, जब भी मुझे समय मिलता है मैं अपनी माँ के पास जाता हूँ। Whenever possible I wash my clothes, जब भी संभव होता है मैं अपने कपड़े धो लेता हूँ। Wherever means जहाँ भी। Wherever you go, wherever you see, you will find the God, जहाँ भी तुम जाओगे, जहाँ भी तुम देखोगे तुम्हें भगवान मिलेंगे। Wherever I go, she comes with me, जहाँ भी मैं जाता हूँ वो मेरे साथ आती है।
I heard they are from Jagtapgarh, wherever that is. मैंने सुना है वे लोग जगतापगढ़ से हैं, पता नहीं कहाँ है ये।
ओके फ्रेंड्स, तो उम्मीद करता हूँ कि आपको अब अच्छी तरह से समझ में आ चुका होगा कि एवर वर्ड्स को हम किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं और कहाँ कहाँ किस तरह के SENTENCES में करते हैं और किस वर्ड्स के अंत में एवर आने से क्या अर्थ होता है, उसका हिंदी अर्थ होता है, ये भी आपको समझ में आ चुका होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो अब तक हमारा वीडियो देखने के लिए thanks, thanks a lot, धन्यवाद।